जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपका अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल से ही दिख रहा होगा, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं गुडविल के बारे में। और गुडविल की जब भी, भी चर्चा की जाती है, गुडविल का जो कॉन्सेप्ट होता है बेटा, वो सिर्फ आपके एडमिशन से ही रिलेटेड नहीं होता, बल्कि आपके रिटायरमेंट से, आपके रिटायरमेंट के साथ साथ आपके डेथ, डिसोल्यूशन, इन सबसे भी वो क्या कर देता है, रिलेट कर देता है। क्लियर हो गया? यानी जो भी आप गुडविल के बारे में पढ़ेंगे, जब भी आप मेथड की बात करोगे, यानी जो मेथड ऑफ गुडविल है या वैल्यूएशन ऑफ गुडविल है, वो सब में आपका क्या रहेगा, सेम ही रहेगा, चाहे आप एडमिशन पढ़ो, चाहे रिटायरमेंट पढ़ो, चाहे आप डेथ पढ़ो, ठीक है, या फिर चाहे आप डिसोल्यूशन पढ़ो। डिसोल्यूशन में थोड़ा सा आपका गुडविल का जो कॉन्सेप्ट होता है वो चेंज हो जाता है, जिसमें हम आपका परचेस्ड गुडविल का एक जो नया कॉन्सेप्ट होता है उसमें हम उसको शामिल करते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो उसको आपको पढ़ने की भी कोई आवश्यकता अभी फ़िलहाल नहीं है। तो सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट हेडिंग डाल लीजिए बेटा, मेथड ऑफ अ गुडविल। और मेथड ऑफ गुडविल की जब हम बात करेंगे तो हमारे तीन मेथड होते हैं। मेथड ऑफ गुडविल में हमारे कितने मेथड होते हैं बेटा, तीन मेथड होते हैं। एक डायग्राम के थ्रू आप लोग इसको बनाएंगे। सबसे पहला मेथड जिसे हम लो-, जिसे हम लोग नाम देते हैं आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड। सबसे पहला मेथड हमारा क्या है, एवरेज प्रॉफिट मेथड। ठीक है भैया, ये हमारा सबसे पहला वाला मेथड है। दूसरा मेथड होता है हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड। दूसरा क्या है हमारा, सुपर प्रॉफिट मेथड। ठीक है, और तीसरे मेथड की अगर हम चर्चा करें तो तीसरा मेथड होता है बेटा हमारा कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। तीसरा हमारा क्या है, कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। और जब हम कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड की बात करते हैं, क्योंकि ये जो कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड होता है ये दो मेथड का कॉम्बिनेशन है, और वो कॉम्बिनेशन किन दो मेथड का है, एक आपका मेरे साथ बनाइएगा डायग्राम, एक आपका क्या है, average, average profit capitalisation method, average profit capitalisation method, और दूसरा है आपका बेटा क्या, सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड। दूसरा हमारा क्या है, सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड। ठीक है।
super profit capitalisation method. तो अगर हम इन तीनों मेथड की बात करें, एक बार इनके फिर से आप नाम सुन लीजिए, आप सब लोग अपनी अपनी कॉपी में इसको नोट कर लीजिए। पहला क्या है हमारा एवरेज प्रॉफिट मेथड, दूसरा क्या है हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड, और तीसरा क्या है हमारा कैपिटलाइजेशन मेथड। कैपिटलाइजेशन मेथड के कितने फॉर्म होते हैं? दो फॉर्म होते हैं। पहला क्या है एवरेज प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन, और दूसरा क्या है आपका सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड। इतना क्लियर हो गया। अब कुछ पॉइंट आपको लिखा रहा हूं, इसको आपको याद रखना है। जब आप एवरेज प्रॉफिट मेथड की बात करोगे तो इसमें आपको दो स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे गुडविल को कैलकुलेट करने के लिए। सुपर प्रॉफिट मेथड में आपको बेटे चार स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। कितने स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे? चार स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। एवरेज कैपिटलाइजेशन में भी आपको चार स्टेप फॉलो करने हैं, चार नहीं, इसमें तीन स्टेप फॉलो करने हैं। कितने स्टेप फॉलो करने हैं? तीन। और इसमें सिर्फ और सिर्फ एक स्टेप फॉलो करना है। अब आप कहोगे कि सर वो स्टेप क्या है, जल्दी जल्दी बता दो। चलो ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग हेडिंग लिख लीजिए एवरेज प्रॉफिट मेथड। तो जब आप एवरेज प्रॉफिट मेथड की बात करोगे, सभी लोग पहली हेडिंग डाल दीजिए एवरेज प्रॉफिट मेथड। जल्दी से लिखेंगे मेरे साथ, एवरेज प्रॉफिट मेथड। तो जब हम एवरेज प्रॉफिट मेथड की बात करते हैं बेटा, तो एवरेज प्रॉफिट मेथड में हमारा जो सबसे पहला स्टेप होता है वो ये होता है कैलकुलेट द एवरेज प्रॉफिट। हमारा सबसे पहला स्टेप क्या होता है? कैलकुलेट द एवरेज प्रॉफिट। और जब आप एवरेज प्रॉफिट की बात करोगे तो एवरेज प्रॉफिट का हमारा फॉर्मूला होता है total profit, total profit divided total number of year, total profit divided total number of year. अभी ये जब हम क्वेश्चन लगवाएंगे तो आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, उसके लिए आपको क्या करना है, निश्चिंत रहना है, ठीक है। तो अभी पहला स्टेप क्या है, कैलकुलेट द एवरेज प्रॉफिट, और इसका फॉर्मूला क्या है, total profit upon total number of year. अब हमारा दूसरा स्टेप, मैंने क्या बताया था कि आपको कितने स्टेप फॉलो करने हैं, दो स्टेप फॉलो करने हैं। पहला स्टेप सबको क्लियर हो गया। अब हमारा दूसरा स्टेप क्या कहता है, दूसरा स्टेप हमारा कहता है कैलकुलेट GOODWILL अमाउंट।
दूसरा हमारा कहता है कैलकुलेट GOODWILL अमाउंट, और इसका फॉर्मूला या इसका क्या है, इसका है बेटा लिखेंगे ज़रा एवरेज प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट। देखो स्टेप नंबर वन में आप फॉलो ही कर चुके हैं, पता ही कर चुके हैं। तो average profit into number of year purchase, number of year purchase. और ये नंबर ऑफ ईयर परचेज आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, इसके लिए आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो नंबर ऑफ ईयर परचेज आपको क्वेश्चन में क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। बात इतनी समझ में आ गई, कोई समस्या तो नहीं। अब कुछ बातें और याद रखनी है आपको। सर वो क्या है, जो आपका एवरेज प्रॉफिट है, मैंने क्या कहा, जो आपका एवरेज प्रॉफिट है, इस एवरेज प्रॉफिट में बेटे चार चीज़ों को आपको समझना है, या ये भी हम कह सकते हैं कि इनमें आपके चार एडजस्टमेंट छुपे हैं, या हम ये भी कह सकते हैं कि जो आपका प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट में आपको चार चीज़ों से बच के रहना है, ठीक है। वो चार चीज़ें क्या हैं बेटा, मेरे साथ लिखेंगे। एबनॉर्मल प्रॉफिट, पहली चीज़ क्या है आपकी, एबनॉर्मल प्रॉफिट। दूसरा है आपका एबनॉर्मल लॉस, दूसरा हमारा क्या है, एबनॉर्मल लॉस। तीसरा है आपका normal profit, normal profit not included या नॉट कंसीडर, ठीक है, नॉर्मल प्रॉफिट नॉट कंसीडर। और क्या है आपका नॉर्मल लॉस नॉट कंसीडर, ठीक है, normal profit not consider, normal loss not consider, ठीक है। और एक लास्ट है, एक चौ पचवां भी है, ठीक है, एक आपका क्या है, पचवां है, और वो है आपका क्या, इसको मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, non operating income, non operating income, non operating income, ठीक है बाबू, ध्यान से सुनिएगा। इन पांच चीज़ों को अगर आपको, अगर क्वेश्चन में ये चीज़ें दी रहेंगी, वैसे ये चीज़ें दी ही रहती हैं अक्सर कंफ्यूज करने के लिए बच्चों को, तो आपको क्या करना है कि इनसे बच के रहना है और इनका ट्रीटमेंट आपको करना है, तब जाके आपको आपका एक्चुअल प्रॉफिट निकल कर आपके सामने आएगा।
अब इनका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे या ये होता क्या है, ये हम अभी थोड़ा सा देर में देख लेते हैं। देखिए नॉर्मल का मतलब क्या होता है? नॉर्मल मतलब ऐसी घटना जो घट रही है। अब नॉर्मल का मतलब क्या? ऐसी घटना जो साल भर में कभी-कभी घटती हैं। तो उन घटनाओं के घटने से या तो आपको प्रॉफिट होगा या तो आपको क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। और अगर उसी प्रॉफिट को आपने शामिल किया है तो आप गुडविल की कैलकुलेशन में उसको आप शामिल नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये चीज़ें बार-बार नहीं होने वाली हैं। जो गुडविल कैलकुलेट की जाती है, हमेशा याद रखिए, वो नॉर्मल प्रॉफिट पे कैलकुलेट की जाती है। किस पे कैलकुलेट की जाती है? नॉर्मल प्रॉफिट पे कैलकुलेट की जाती है। और अगर आपने उसमें कोई भी एबनॉर्मल चीज़ को शामिल किया तो उसको आपको निगलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ये जो आपका नॉर्मल प्रॉफिट है, जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट बैलेंस क्या हुआ होगा, बढ़ा होगा, आपको निकालने के लिए उसको, उसके इफेक्ट को कम करने के लिए आपको उस नॉर्मल प्रॉफिट को क्या कर देना होगा, माइनस कर देना होगा। क्या कर देना होगा? माइनस कर देना होगा। और अगर कोई नॉर्मल लॉस है तो नॉर्मल लॉस की वजह से आपका प्रॉफिट बैलेंस बढ़ा होगा कि घटा होगा? सर घटा होगा। तो अब उसके इफेक्ट को कम करने के लिए फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, उसे जोड़ देना होगा। क्या कर देना होगा बेटा? उसे जोड़ देना होगा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब दो चीजें, एक एबनॉर्मल वाली समझ में आ गई आपको, अब थोड़ा सा नॉर्मल देख लेते हैं। नॉर्मल इनकम सर जो हो रही है लेकिन आपने उसको शामिल ही नहीं किया, तो अगर नहीं शामिल किया तो एक काम करो, अब तो शामिल कर लो, ऐड कर लो। सर नॉर्मल लॉस जो हो रहा था जिसकी वजह से हमको घटाना है लेकिन हमने नहीं घटाया, अब एक काम करो फिर से घटा दो, क्या समस्या है, फिर से क्या कर दो, उसे घटा दो। और अगर कोई नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, जैसे इन्वेस्टमेंट वाली इनकम, जैसे आपकी कौन सी इनकम, इन्वेस्टमेंट वाली इनकम, तो ये आपकी क्या, इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। बातें समझ में आ रही कि नहीं आ रही हैं? बातें समझ में आ रही हैं? तो बेटे ये पाँच पॉइंट आपको याद रखने हैं। कितने पॉइंट याद रखने हैं? ये पाँच पॉइंट याद रखने हैं। पहला क्या है? एबनॉर्मल प्रॉफिट, क्या करेंगे सर? घटा देंगे। एबनॉर्मल लॉस क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। नॉर्मल प्रॉफिट जो कि नहीं शामिल है ऐड कर देंगे। नॉर्मल लॉस जो कि नहीं शामिल है माइनस कर देंगे। सर नॉन ऑपरेटिंग इनकम क्या करेंगे? घटा देंगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? समझ में आ गई? अच्छा मान लो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस हो तो, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस हो तो अरे नॉन ऑपरेटिंग इनकम घटा रहे थे ना, तो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस क्या कर देंगे, जोड़ देंगे ना। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई? तो ये वो दो स्टेप हैं जिनकी वजह से आपको आपका एवरेज प्रॉफिट की, एवरेज प्रॉफिट में आपका गुडविल क्या हो जाएगा, कैलकुलेट हो जाएगा। ये दो स्टेप आपको याद रखने हैं। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? और इन दो स्टेप के साथ साथ ये जो आपके पांच एडजस्टमेंट हैं इनको भी आपको क्या करना है, याद रखना है। ठीक, चलिए अब दूसरा स्टेप जल्दी से लिखिए, दूसरा मेथड लिखिए। और दूसरा मेथड हमारा क्या है, जल्दी से लिखेंगे, सुपर प्रॉफिट मेथड। दूसरा क्या है हमारा बेटा, सुपर प्रॉफिट मेथड। अब देखो सुपर प्रॉफिट मेथड नाम से ही पकड़ो, क्या लिखा है, सुपर प्रॉफिट, यानी जो गुडविल हमें निकालनी है वो सुपर प्रॉफिट से निकालनी है। जो गुडविल हमें निकालनी है वो कैसे निकालनी है, सुपर प्रॉफिट से निकालनी है। तो ये सर सुपर प्रॉफिट आएगा कैसे? इस सुपर प्रॉफिट को पहुंचने के लिए हमें सबसे पहले अपने पहले स्टेप को पकड़ना पड़ेगा। और हमारा पहला स्टेप है बेटा, ध्यान से देखिए, हमारा पहला स्टेप है calculate the average profit, calculate the average profit या फिर actual profit. Calculate the average profit या फिर आपका क्या, एक्चुअल प्रॉफिट। अब देखो एक चीज कमाल की बताऊं मैं आपको, एवरेज प्रॉफिट आपको कैलकुलेट करना आता है, एवरेज प्रॉफिट आपको कैलकुलेट करना आता है कैसे, ये देखो ये फॉर्मूला लिखा है ऊपर, लेकिन ये जो एक्चुअल प्रॉफिट है ना ये क्वेश्चन में दिया रहेगा तो इसको निकालने की दिक्कत ही नहीं है, इसको निकालने का सरदर्द ही नहीं है। एक्चुअल प्रॉफिट आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा। और एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है, total profit divided total number of year. हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया कि नहीं हो गया? अब हम अपने दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। अब हमारा दूसरा स्टेप क्या कहता है सर? हमारा दूसरा स्टेप कहता है बेटा calculate normal profit, calculate the normal profit, calculate the normal profit. और नॉर्मल प्रॉफिट का हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है, ज़रा मेरे साथ लिखिएगा, capital employed, capital employed into rate upon hundred, into rate upon hundred. Clear हो गया? आपका क्या निकल के आ जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट। जैसे एक लाख रुपया आपने लगाया, दस परसेंट का रिटर्न है, तो साल भर में सामान्य लाभ क्या होगा आपका? एक लाख का दस परसेंट यानी कितना? दस हज़ार। कैसे निकाला? कैपिटल जो हमने लगाया और जो हमारा क्या है, रेट है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब यहाँ पर एक चीज समझिएगा सर, क्या कभी-कभी आपको कैपिटल एम्प्लॉयड दिया रहता है तो आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, आप किस्मत के समझ लीजिए गधा हैं, अगर कैपिटल एम्प्लॉयड दिया है तो। अरे और क्या गधे हैं। <laughs> जब तक एक चीज जानिए, जीवन में छह लोगों की इज्जत कभी नहीं होती और उन छठों में सबसे पहले नंबर पे व्यक्ति आता है छात्र। पहला छात्र, दूसरा भिखारी, तीसरा नेता, बाकी तीन फिर कभी बताएंगे, अभी तीन समझ लो। सुनो, अब कैपिटल एम्प्लॉयड समझो। तो कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आपको दिया है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सर अगर मान लो ना दिया हो तो, तो अगर नहीं दिया तो इसको निकालने का फॉर्मूला बहुत सिंपल है, क्लास इलेवेंथ में ही हम पढ़ चुके हैं इसको निकालने का फॉर्मूला। क्या है वो फॉर्मूला? वो फॉर्मूला है बेटा सी बराबर, मतलब कैपिटल बराबर assets minus liability. Assets minus क्या आपकी लाइबिलिटी। बताइए पढ़ रखा है कि नहीं पढ़ रखा है? क्लास इलेवन में पढ़ रखा है ना। चलिए, तो ये हमारा हो गया कौन सा दूसरा स्टेप। अब बारी को किस स्टेप की है हमारे? तीन तीन स्टेप की, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आपको कितने स्टेप फॉलो करने हैं, चार। तो पहले दो स्टेप में तो कोई समस्या नहीं ना। अब देखो तीसरा स्टेप क्या कहता है। तीसरा स्टेप तो इतना ज़्यादा इजी है, इतना ज़्यादा इजी है आप सोच नहीं सकते। और वो स्टेप क्या है देखिए, calculate super profit, calculate super profit. और अब देखो, अब इसका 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 क्या है सर, इसका बताएं। देखो step one minus step two लीजिए, ये बताओ इससे ज़्यादा इजी अभी तक दिखा है क्या? पहला वाला माइनस दूसरा वाला, यानी एवरेज प्रॉफिट या एक्चुअल प्रॉफिट माइनस क्या आपका नॉर्मल प्रॉफिट। क्लियर हो गया। अब स्टेप नंबर फोर देखिए, स्टेप नंबर फोर जिसका तुम्हें था इंतजार, वो घड़ी आ गई है। वो गाना है ना, जहां तेरी नज़र है मेरी जान मुझे भी खबर है, यानी क्या, कैलकुलेट GOODWILL अमाउंट। कैलकुलेट क्या आपका GOODWILL अमाउंट। तो इस GOODWILL अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, स्टेप क्या है, और वो स्टेप है बेटा देखेंगे। देखो ये कौन सा मेथड आप फॉलो कर रहे हो, सुपर प्रॉफिट। और मैंने क्या कहा था, सुपर प्रॉफिट से GOODWILL निकालनी है, तो सुपर प्रॉफिट पता चल गया ना। तो अब क्या होगा, सुपर प्रॉफिट Super profit into number of year purchase. Number of क्या? ईयर परचेज। अब नंबर ऑफ ईयर परचेज कहाँ दिया रहता है? सवाल में दिया रहता है, आपके क्वेश्चन में दिया रहता है, तो भी कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता भी तनिको नहीं है। क्लियर हो गया बेटा? ये स्टेप क्लियर हो गए सारे के सारे। कितने स्टेप बताए थे? चार। देखो मैंने वादा पूरा किया है ना, जो चार बोला था देखो चार में ही निपटा दिया। अब अगला और कौन सा है वो? कैपिटलाइज्ड एवरेज प्रॉफिट। क्या है? कैपिटलाइज्ड एवरेज प्रॉफिट। ठीक है, इन दोनों को एक साथ करेंगे, एवरेज कैपिटलाइजेशन और सुपर एवरेज प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन और सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन को एक साथ करेंगे। ठीक है, कैसे? हाँ दोनों के एक साथ, डरने की क्या बात जब अकाउंटिंग गुरु हो साथ है। चलो आओ देखो, हेडिंग डालो, कैपिटलाइजेशन मेथड, कैपिटलाइजेशन मेथड या कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। ठीक है बेटा, सबसे पहला क्या था आपका? Average, average profit capitalisation method, और दूसरा क्या है हमारा? Super profit, super profit capitalisation method. चलो पहला देखो अब एवरेज प्रॉफिट, इसमें मैंने कितने स्टेप बताए थे आपको? तीन, और सुपर में कितने बताए थे? एक। चलो सबसे पहला देखो, पहला कहता है calculate average profit, calculate average profit या calculate average capitalised value, calculate average profit capitalised value, average profit capitalised value.
ठीक है बेटा। अब calculate average profit capitalised value, ये कैसे आएगा सर? इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है बेटा? एवरेज प्रॉफिट निकालना जान रहे हो ना सारे? एवरेज प्रॉफिट निकालना जान रहे हो ना सारे? Into hundred divided rate, into hundred divided rate. पहला स्टेप कंप्लीट। अब दूसरा स्टेप देखिए, दूसरा स्टेप कहता है calculate capital employed, calculate capital employed. बताइए ये वाला फॉर्मूला भी सबको पता है कि नहीं पता है? अभी अभी बताया था। क्या बताया था? C is equal to A minus L, बताया था कि नहीं बताया था? बता रखा है। चलिए बहुत सुंदर। अब उसके बाद तीसरा स्टेप हमारा, तीसरा step calculate goodwill amount, calculate goodwill amount, और इसका, इसका आंसर है बेटा goodwill is equal to, goodwill is equal to step one minus step two, step one minus step क्या आपका टू। बताइए कितना आसान है, इतना आसान कि आप सोच नहीं सकते, है ना? सही है कि नहीं बेटा? कितना आसान है, बस तीन स्टेप याद रखने हैं। पहला step calculate average capitalised value, average profit into hundred upon rate. दूसरा क्या है? कैलकुलेट कैपिटल एम्प्लॉयड, सी बराबर ए माइनस ए एल, सी बराबर ए माइनस एल। और तीसरा calculate goodwill, step one minus step two. बताओ खत्म हो गया कि नहीं हो गया? समझ में आया कि नहीं आया? आया है तो लाइक भी कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब भी कर देना अगर नहीं किए हो तो, और कमेंट भर भर के करना बेटा, ठीक है बेटा। चलो आओ, अब देखो, देखो आपका मन करे तो आप मग्गे में भर के कमेंट करिए, आपका मन करे बाल्टी में भर लिया, ना हो तो लोटा, लोटिया में भर दिया।
ठीक है, हाँ आपका मन करे चम्मच में भर दिए, लेकिन करिएगा जरूर, ठीक है, करिएगा जरूर। चलिए आगे देखेंगे। फिर उसके बाद सुपर, सुपर प्रॉफिट की बात करते हैं। इससे ज़्यादा सरल बेटा मैंने आज तक नहीं देखा, याद करिए, इससे ज़्यादा सरल, मैं कसम खिला लो मेरे से, इससे ज़्यादा सरल मेथड तो मैंने आज तक नहीं देखा। कसम खाएँ, किसकी खाएँ? देखो एक चीज़ जानो, पर्सनल चीज़ों पे कमेंट नहीं करना, ठीक है। अभी खुद देखोगे अपने आप आ जाएगा, ठीक है। आओ देखो, goodwill is equal to, goodwill is equal to, देखो जरा, super profit, super profit into hundred upon rate. लीजिए आ गई आपकी गुडविल, आ गई आपकी गुडविल। अब बताओ इससे ज़्यादा सरल है क्या कुछ? क्या कहा था मैंने, सबसे ज़्यादा सरल है। लेकिन अब देखो गुरु, एक चीज़ जानो, मैंने क्या कहा था, ये जो कैपिटल मेथड है ना, ये पहले और दूसरे मेथड का कॉम्बिनेशन है। अब आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि सुपर प्रॉफिट कैसे निकलेगा, और अगर आपको नहीं पता च-, है तो फिर भुला जाइए कि गुडविल भी इसमें से आप निकाल लेंगे, ठीक है बेटा। तो इसीलिए गुडविल की जो कैलकुलेशन है सबको एक दूसरे के साथ क्या कर दिया गया है, अटैच करके भेजा गया है। चाहे आप एवरेज की बात करें, चाहे आप सुपर की बात करें, या चाहे आप किसकी बात करें, कैपिटलाइज्ड की बात करें। समझ में आ गया? अब क्या करते हैं कि एक क्वेश्चन उठाते हैं और एक क्वेश्चन से ही हम इन पांचों, इन, अ, चारों मेथड को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। क्लियर हो गया? एक ही क्वेश्चन उठाएँगे। चलो आओ लिखो मेरे साथ क्वेश्चन। सबका नोट हो गया है, सबने नोट कर लिया है पूरा का पूरा। चलिए लिखो जरा, profit during the year, profit during the year, पहले साल का एक लाख, दूसरे साल का डेढ़ लाख, तीसरे साल का दो लाख और चौथे साल का तीन लाख और पाँचवें साल का पचास हज़ार, लेकिन वो भी किसमें, लॉस में। वो भी किसमें आपका, लॉस में। ठीक। Capital employed कैपिटल एम्प्लॉयड तीन लाख, कैपिटल एम्प्लॉयड तीन lakh, rate of return दस percent, rate of return दस percent, number of year purchase, number of year purchase, number of year purchase वो है आपका पाँच साल। ठीक है, नंबर ऑफ ईयर परचेज कितना है, पाँच साल। अब आपको गुडविल निकालनी है एवरेज प्रॉफिट मेथड से, सुपर प्रॉफिट मेथड से, कैपिटलाइजेशन से, कैपिटलाइजेशन के दोनों मेथड से। क्लियर हो गया सबको? चलिए, तो सबसे पहले हम किस मेथड से लगाएँ? Average profit, average profit method. Step याद है सबको ना? एवरेज प्रॉफिट मेथड। चलिए, पहला स्टेप कहता था calculate the average profit. Step लिखकर सभी लोग सॉल्व करेंगे। Calculate the average profit, calculate average profit. Formula क्या था? Total profit upon total number of year, यानी एपी बराबर TP upon number of year, number of year. तो टोटल प्रॉफिट कितना है आपका, जोड़ेंगे मेरे साथ, एक लाख प्लस एक लाख पचास हजार प्लस दो लाख प्लस तीन लाख और माइनस आपका कितना, पचास हजार। कि लॉस है तो माइनस कर देंगे ना, तो कितना हो जाएगा, डेढ़ लाख ये हो गया, पचास हज़ार घटा दीजिए तो एक लाख हो जाएगा, दो दो चार और चार तीन सात, सात भागे कितना बेटा, पाँच लाख ना। तो बेटा सेवन लाख डिवाइडेड फाइव कितना आएगा भाई, सत्तर है तो एक बचा, फिर दो, आ, बचा दो, दो यानी फिर बीस, चार, चौदह, एक लाख चालीस हज़ार।
सही है ना? तो एवरेज प्रॉफिट आ गया कितना आपका? एक लाख चालीस हज़ार। ठीक है भैया? अब दूसरा स्टेप हमारा क्या कहता है भाई? Calculate goodwill amount. Goodwill is equal to क्या? Total average profit into number of year purchase. तो AP into number of year purchase, तो एक लाख चालीस हज़ार और नंबर ऑफ ईयर परचेज कितना है? पाँच। तो एक दो तीन चार और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, दो गया और पाँच दो सात, कितना आ गया? गुडविल आ गया आपका कितना? सात लाख। क्लियर हो गया। एवरेज प्रॉफिट में सबसे पहला हमारा जो गुडविल आया वो कितने रुपए का आया? सात लाख रुपए का आ गया। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? चलो फिर अब दूसरा मेथड अडॉप्ट करते हैं हम लोग, और हमारा दूसरा और प्यारा मेथड क्या है आपका? Super profit. Super profit method. तो सुपर प्रॉफिट मेथड में हमारा जो पहला स्टेप था, क्या था भाई पहला स्टेप? Calculate average profit. तो हम लोगों ने एवरेज प्रॉफिट पहले से ही निकाल रखा है, कितना? सात लाख। एवरेज प्रॉफिट नहीं यार, एक लाख चालीस हज़ार है। एवरेज प्रॉफिट कितना है हमारा? एक लाख चालीस हज़ार। दूसरा था आपका कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट। तो नॉर्मल प्रॉफिट ज़रा पता करो कैपिटल कितना है। कैपिटल है आपका कितना? तीस हज़ार। और, और अरे सॉरी तीन लाख है ना, तीन लाख है कैपिटल, कितना है? तीन लाख। और दस बटा सौ करेंगे कितना आ जाएगा? तीस हज़ार। कितना आ गया आपका? तीस हज़ार। और तीसरा स्टेप क्या था हमारा? कैलकुलेट सुपर प्रॉफिट, यानी एक लाख चालीस हज़ार माइनस तीस हज़ार, बैलेंस कितना आ गया? एक लाख दस हज़ार। ठीक। और उसके बाद अगला स्टेप हमारा क्या है? कैलकुलेट गुडविल। तो एक लाख दस हज़ार और नंबर ऑफ ईयर परचेज कितना है? पाँच। तो यहाँ पे गुडविल कितना आ गया आपका? पाँच लाख पचास हज़ार रुपया। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? पाँच लाख पचास हज़ार रुपया। ठीक। अब हमारा अगला स्टेप क्या है, अगला मेथड क्या है? कैलकुलेट कैपिटलाइज्ड मेथड था ना, एवरेज प्रॉफिट कैपिटलाइज्ड मेथड, यानी तीसरा capitalised average profit method. Average profit method.
चलिए, पहला स्टेप क्या था हमारा, याद कराइए मुझे। सबसे पहला step, calculate capitalised, uh, average profit capitalisation या capitalised value of average profit, capitalised value of average profit, यही था ना हमारा पहला step, capitalised value of average profit. तो आपका फॉर्मूला क्या था कि average profit into hundred upon rate, यही था ना हमारा। तो एवरेज प्रॉफिट आपका कितना आया था, एक लाख चालीस हज़ार। तो एक लाख चालीस हज़ार इंटू हंड्रेड डिवाइडेड रेट मतलब दस, ठीक है। ज़ीरो से ज़ीरो कट गया तो कितना आ गया आपका, चौदह लाख रुपए। कितना आ गया आपका, चौदह लाख। अब दूसरा स्टेप क्या था, कैलकुलेट कैपिटल एम्प्लॉयड। जी बताइए, रेट कितना है आपका, दस परसेंट है, चेक करिए रेट कितना है आपका, दस परसेंट है। तो कैपिटल कितना है आपका, तीन लाख रुपया। कैपिटल कितना है, तीन लाख रुपया। ये हो गया हमारा स्टेप नंबर दो। अब स्टेप नंबर तीन क्या है, गुडविल। तो स्टेप वन माइनस स्टेप क्या, टू। हाँ जी, तो च-, चौदह लाख माइनस कैपिटल कितना है आपका, तीन लाख है। तो यहाँ पे बैलेंस कितना आ जाएगा बेटा, ग्यारह लाख रुपए आपका क्या निकल के आ जाएगा, गुडविल आ जाएगा। ठीक है, आप चेक करो आपका कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, आपका आपका कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, तीन लाख है। चौदह लाख माइनस तीन लाख आपका बैलेंस कितना आ गया, ग्यारह लाख रुपए आ गया। ठीक है, <clears throat> ये हो गया हमारा एवरेज या कैपिटलाइज्ड एवरेज प्रॉफिट मेथड। अब चौथा है हमारा last, super profit capitalisation method. Super profit capitalisation method, और इसका फॉर्मूला क्या था भाई, इसका फॉर्मूला क्या था हमारा, इसका हमारा प्यारा सा फॉर्मूला था super profit into hundred upon rate. Super profit हमारा कितना है, हमने निकाल रखा है, कितना है हमारा, ये रहा, कितना है, एक लाख दस हजार है। एक लाख दस हजार गुणे सौ भागे दस, जीरो से जीरो काट दिया, कितना आ गया आपका, यहाँ पे ग्यारह लाख होगा, मैंने एक लाख दस हज़ार लिखा। यहाँ पे भी कितना आ गया, ग्यारह लाख। लीजिए आपका आंसर आ गया। तो बताइए कितना इजी है मेथड, टफ लगा क्या आपको? बिल्कुल टफ नहीं है भाई, बिल्कुल टफ नहीं है। और इससे ज़्यादा आसान तो इसका ट्रीटमेंट है, ये आप जानिए, इससे ज़्यादा तो आसान आपका क्या है, ट्रीटमेंट है। तो ये जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है गुडविल का, ये हम आज की क्लास में नहीं बल्कि कब, कल की क्लास में इसको क्या करेंगे, हम पढ़ेंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल मेथड ऑफ गुडविल में इतना ही, ठीक है। अभी हम इस गुडविल पे दो लेक्चर और लेंगे, एक जिसमें हम आपको math accounting treatment of goodwill बताएंगे, और फिर जो आपका तीसरा लेक्चर बनेगा उसमें हम इसके मीनिंग, फीचर, इंपॉर्टेंस, फैक्टर, उन सबको क्या करेंगे, हम डिस्कस करेंगे। क्लियर हो गया? तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। आशा करते हैं कि आज जो चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं वो चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। और फिर भी अगर आपको कोई भी समस्या आ रही है किसी भी टॉपिक को लेकर, किसी भी पॉइंट को लेकर, तो नीचे आपका नंबर फ्लैश होता रहता है, उस नंबर पे आप हमें क्या कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर कमेंट करिए। हम आशा यही करते हैं कि आपके लिए जो हम ये चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं वो चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देंगी। ठीक है, ईमानदारी से पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखते, ख्याल रखते रहिए। जय हिंद, जय भोलेनाथ।